मुझ्या होरर लेजंड होरर स्टोरी कहते हैं कि जहाँ अच्छाई है वहाँ बुराई भी है जहाँ रोशनी है वहाँ अंधेरा भी है वैसे ही अगर देव है तो असुर भी और आज मैं आपके लिए एक ऐसी खौफ़नाक असुर की कहानी लेकर आया हूँ जिसे मुझ्या कहते हैं रिजनली मैंने एक नई मुवी मुझ्या का ट्रेलर देखा जिससे देखकर मैं बड़ा इंप्रेस हो गया पहले तो मुझे लगा ये कोई फिक्शनल कैरेक्टर है लेकिन जब मैंने मुझ्या के बारे में रिसर्च की तो मुझे पता लगा कि वो कितना भयानक है ये कहानी अभिनव और जै की है जो बच्पन से ही बहुत अच्छे दोस्त थे दोनों महराश्र के एक छोटे से शेहर में पैदा हुए थे और समुद्र किनारे बसे उसी शेहर में बड़े हुए थे पर आज का दिन कुछ अलग था आज अभिनव का 18 बर्डे था जैन अभिनव की बर्डे के लिए एक बहुत ही special idea सोच रखा था वो अभिनव को रात 12 बजने से ठीक पहले ही एक बीच पर ले गया पर 12 बजते ही जैन अभिनव को happy birthday विश किया और अपने बैक से एक शराब की बॉटल निकाली अभिनव वो बॉटल देखकर थोड़ा चौक गया आज से पहले उन दोनों में से किसी ने कभी शराब को हाथ तक नहीं लगाया था जैने अभिनव से कहा कि ये उसकी birthday celebration का ही एक हिस्सा है अभिनव भी अपनी life में एक नया experience लेना चाहता था इसलिए उसने जै की बाद जट से मान ली वो दोनों समुद्र के किनारे काफी देर तक बैठ कर शराब पीत रहे कुछ देर बाद जै को जोर से टॉलेट आ गया वोट कर एक पेड की पास टॉलेट करने चला गया लेकिन नशे में धुत जै ने ये देखा ही नहीं कि वो पेड कोई आम पेड नहीं बलकी एक पीपल का पेड था टॉलेट करते हुए अचानक से जै के सर पर एक पत्थर आ पड़ा जै ने पेड की तरफ सर उठा कर देखा तो उसे वहाँ कोई नहीं दिखा इतने में अमिनव भी उस पेड के पास आ गया उसके हाथ में एक खाली बॉटल थी और उसने मजाथ में उस बॉटल को जोड से जै के पास फैका वो बॉटल सीधा उस पीपल के पेड पर जा लगी और उसके टुक्डे टुक्डे हो गए और उस बॉटल के पेड पर लगते ही एक अजीब सी आवाज आई ऐसे अवाज जैसे कोई जानवर गुस्से में गुर्रा रहा हो एक मिनिट के लिए अभिनव और जै दोनों ही शान्थ हो गए लेकिन कुछी बलो बाद वो वाज आना बंद हो गए तभी अचानक से जै ने नीचे पड़े तूटे हुए काँच के टुकडों में से एक पीस उठाया और उस पेड के तने पर काँच के टुकडे से अपने और अभिनव के नाम के फिर्स लेटर्स लिखती है ए जै जै ने पेड पर उस काँच को खरुशते हुए कहा अगर आप उन 80% लोगों में से हैं तो बस आपको एक छोटा सा काम करना है इस वीडियो की नीचे आपको एक सब्सक्राइब बटन दिख रहा होगा बस उस सब्सक्राइब बटन को दबाना है बस इतना सा काम करना है आपको और लगे हाथो बेल आइकन भी प्रेस कर देना ताकि हमारी लेटिस्ट वीडियो आते ही आपको सबसे पहले पता चले उस पीपल के पेड की डालियां जोड-जोड से हिलने लगी और कुछी सेकंड्स में एक बड़ी सी टेहनी सीधा आकर जै के सर पर गिरी और जै वही बिखोश हो गया कि देखकर अभिनव का नशा मानो एक सेकंड में चूर हो गया वो जल्दी से जै के पास गया और उसे होश मिलाने की कोशिश करने लगा तब ही अभिनव को अपने पीछे से एक आवाज आई मानो पेड से कुछ नीचे गिरा हो अभिनव ने जैसे ही पीछे मुड़कर देखा उसके पहरो तले जमीन के सक गई उसके ठीक पीछे एक काली सी पड़्चाई थी जिसकी दो नीली आँखें अंधेरे में चमक रही थी अभिनव को अपनी नजरों पर विश्वास ही नहीं हो रहा था अभिनव को लगा कि जो भी उसके पीछे है वो कोई ना कोई सूपर नाचुरल क्रीचर है वो जैसे ही उस जीव से दूर जाने के लिए भागा उस जीव ने उस पर हमला कर दिया उसके बड़े बड़े नाचून अभिनव की पीठ में घुज गये लेकिन चीकता हुआ अभिनव जैसे तैसे उस जीव की पकड़ से चूटा और वहां से दूर भाग गया दूर जाकर अभिनव ने देखा के वो जीव एक काली परचाई में बदल गया है और वो बिहोश पड़े जै के मूँ के अंदर खुज गया और तभी अचानक जै अपनी बिहोशी से उठ खड़ा हुआ अभिनव दूर से उसका नाम बार-बार पुकार रहा था पर जै मानो सुन होकर एक ही जगा पर खड़ा था उसकी आँखें पूरी तरह से नीली पड़ चुकी थी और वो बस वहां एक पुतले की तरह खड़ा था तभी अचानक से जै जमीन की तरफ जुका और उसने वहां पर पड़े तूटे हुए काँच का एक टुकड़ा उठा लिया और अपनी शर्ट पाड़ कर अपनी चादी पर उसी काँच के टुकड़े से वो ए जे लिखने लगा ठीक वैसे ही जैसे उसने उस पीपल के पेड़ पर लिखा था ये सब देखकर अभिनफ की रोहु काप गई थी सुभा के पाँच बच चुके थे और समुद्र के उपर से अब सूरज उकता दिखने लगा था जै के उपर जैसे ही सूरज की रोशनी गई जै अचानक से होश में आ गया ऐसा लग रहा था कि जैसे उसे अपने साथ हुई कोई भी चीज याद नहीं थी और वो अपने सीने पर बने घाओ को देखकर बहुत जादा खबरा गया था उसके बाद वो दोनों चुप चाप अपने घर चले गए उस दिन शाम होते ही जै की तबेद खराब होने लगी जै अपने बिस्तर पर लेट तो गया पर उसे बिल्कुल भी नीन नहीं आ रही थी उसके दिमाग से उस जीव की शकल निकल ही नहीं रही थी तभी जै को अपने कमरे से किसी के गुरानी की आवाज आना अवाज ठीक वैसे ही थी जैसी उन्हें कल उस पेड के पास से आ रही थी जै इतना घबरा गया कि उसने डर के मारे अपनी आखें बंद कर ली और चादर को अपने मूँ पर चढ़ा लिया कुछी पलो बाद वो अवाज आना बंद हो गई और कमरे में एक सनाटा हो गया जै का डर थोड़ा कम हुआ तो उसने अपने चहरे से उस चदर को हटा लिया लेकिन जैसे ही चादर को हटा कर जै ने अपनी आखे खोली तो उसके दिल की धर्कने लगबग रुख ही गई उसके कमरे की चद पर वही जीव बैठा था लेकिन इस बाद उसका खौपनाख चहरा साफ साफ दिख रहा था वो जीव एक ब्लानक राक्षस की तरह दिख रहा था उसकी चमडी बिलकुल पेड के तने जैसी थी और उसका चहरा बिलकुल एक छोटे बच्चे जैसा था इससे पहले की जै कुछ कर पाता उस ब्लानक राक्षस ने जै पर अटाप कर दिया उधर अभिनव बहुत घबराया हुआ था जब उसके पापा ने उससे उसके घबराहट के वजह पूछी तो उसने अपने पापा को पूरा किस्सा बताया कि उनके साथ पिछली रात क्या हुआ था अभिनव के पापा शहर के माने जाने वाले पंडित थे लेकिन अभिनव की बात सुनकर उनका दिल देल उठा उन्हें समझ आ गया कि उनके बेटे अभिनव और उसके दोस्त जै के उपर मुंज्या का साया चुका है उन्हें बताया कि मुंज्या एक ऐसा असुर है जो एक बार पीछे पड़ जाए तो पीडियों तक पीछा नहीं छोड़ता जब कोई बच्चा अपने मुंडन के 10 से 14 दिन के बीच किसी बज़ा से मर जाता है तो उसकी आत्मा मुंज्या बन जाती है मुंज्या एक गुस्से से भरे बच्चे की तरह होता है और पीपल के पेड़ पर रहता है और अगर कोई उस पीपल के पेड़ से छेड़ खानी करे तो वो उस इंसान के पीछे पर जाता है उन्होंने उसी वक्त अभिनव और जै को लेकर उस पेड़ के पास जाने का डिसीजन लिया रात को अभिनव और उसके पापा जै के घर पहुँचे पर वहां जो उन्हें दिखा उस पर किसी को विश्वास ही नहीं हुआ जै की अपने बिस्तर में ही मौत हो चुकी थी उसके चेहरे पर ऐसा एक्स्प्रेशन था मानो मरने से पहले उसने अपनी मौत को करीब से देखा हो अभिनव के पिता ये देखकर चिंता में आ गए वो अभिनव को लेकर फोरण उस पीपल के पेड़ के पास पहुचे और अभिनव के पिता ने उसी समय उस पेड़ के सामने एक छोटी सी पूजा करके उस मुझा से हाथ जोड़कर माफी मांगी वो कई घंटों तक पूजा करते रहे और उस मुझा से माफी मांगते रहे, जैसे ही सूरे उदे हुआ, वो दोनों अपने घर वापस आ गए। उस दिन के बाद से, अभिनव को कभी वो मुझा नहीं दिखा, लेकिन अभिनव ने अपने सबसे करीबी दोस्त को खो दिया था। आज भी अभिनव शराप को हाथ नहीं लगाता, और रात के समय पीपल के पेड़ के पास से कभी नहीं खुजरता।